Welcome back everyone to vlog birds. अभी एक बहुत ही बढ़िया चीज बन रहा है और बहुत ही मामूली सब्जी से, इतने मामूली सब्जी से इतना तगड़ा चीज भी बन सकता है, ये मैंने कभी सोचा नहीं था। और इसीलिए अभी खुद से जाके देखता हूं कि ये कैसे बनेगा। इससे पहले कि मैं जाऊं आपको एक दफा वक्त दिखा देता हूं। ये देखिए अभी 7:45 हो रहा है। आप में से जो लोग भी मुझे जानते हैं उनको लग रहा होगा कि हैं इतना जल्दी डिनर मैं कैसे कर रहा हूं। तो एक्चुअली डिनर अभी नहीं करूंगा, डिनर 9 बजे के आसपास करूंगा या 8:30 में करूंगा, लेकिन इसका जो प्रोसेस है ये अभी से शुरू हो गया है। तो आप बताएं सरकार, इसमें मेन इंग्रेडिएंट क्या है?
नाउ लौकी लौकी
<laughs> लौकी, और लौकी से बनने वाला है पराठा। कौन सा पराठा बनेगा वो भी? नहीं, तुमने कहा था चीज,
हाँ हाँ, louki cheese paratha
louki cheese paratha, सोचिए। और धनिया का चटनी के साथ इसको खाया जाएगा। धनिया चटनी बना रखा है तुमने, वाह।
मैंने बना रखा है।
व्यूअर्स को एक बार पास से भी दिखा देता हूं धनिया का चटनी। ये देखिए धनिया का चटनी रेडी है। लौकी को पूरा निचोड़ा जा रहा है, देखिए।
लौकी को नमक में मिक्स करके रखी थी।
अच्छा
नमक, काली मिर्च, प्याज, अदरक, ना लहसुन, हरा मिर्चा।
ओके, इसको अदरक, प्याज, लहसुन, हरा मिर्चा ये सब दे के आधा घंटा तक मैरिनेट करने के लिए दिया गया था। और इसके बाद अभी इसमें का जो एक्स्ट्रा जूस होता है ना उसको देखिए निकाल दिया गया है।
इसमें मैं
अच्छा, मतलब इसका एक भी चीज वेस्ट नहीं होने वाला। और आज आटा लौकी के जूस से सनाएगा, क्या बात है।
इसमें थोड़ा थोड़ा हल्दी पाउडर,
इसमें क्या-क्या मसाला जाएगा? ठीक है, हल्दी पाउडर,
थोड़ा सा धनिया पाउडर,
ठीक है, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, नमक तो पहले से दिया हुआ है, ठीक है,
थोड़ा गरम मसाला, थोड़ा सा नमक दे दूँगी ताकि पानी निकाल दी हूँ ना, जस्ट एकदम नाम के लिए।
अच्छा ठीक है, हम्म, गोटा जीरा, ठीक है, इतना ही सामान ना।
थोड़ा गोटा जीरा, बस।
तो इसका मतलब है कि जितना मसाला डलना था वो डल गया, और भी कुछ डल रहा है लगता है।
आटा,
आटा, अच्छा हाँ, अच्छा डायरेक्टली आटा,
हाँ इसको सानूंगी ना आटा के साथ।
ओ अच्छा, वैसे बनाया जाएगा इसको। मुझे लगा था कि वो जो जैसे नहीं लिट्टी में या आलू पराठा में स्टफिंग जैसा भरते हैं।
नहीं नहीं वैसा नहीं, ये डायरेक्ट।
अच्छा, ये मतलब डायरेक्ट आटा के ही साथ गूंथ लिया जाएगा, मतलब सीधा सीधा पराठा।
हम्म
ये मतलब मेथी का पराठा जैसा हो रहा है।
हाँ हाँ,
हाँ, जब तक इस तरफ में उस आटे को गूंथा जा रहा है तब तक आप कमेंट करके ये चीज बताइए कि क्या आपने कभी लौकी का cheese paratha खाया है? मैंने तो भाई जिंदगी में कभी नहीं खाया, मैं पहली बार खा रहा हूं। मैं तो अब तक लौकी का वो जो सीजा होता है ना वही ज्यादातर खाया हूं, सीजा और एक भाजा कभी खाया हूं क्या? नहीं।
लौकी का कोफ्ता,
और, और हाँ, और लौकी का कोफ्ता ये भी खाया हूं भाई।
लौकी का पकौड़ा,
पकौड़ा कब खाया मैं?
लौकी का पकौड़ी कितना बार बनाई हूँ खिचड़ी के साथ।
अच्छा हाँ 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 हाँ, लौकी का पकौड़ी भी खाया हूँ, यस। वो आलू पकौड़ी जैसा रहता है, वो जब भी हम लोग खिचड़ी खाते हैं तो जनरली आलू पकौड़ी भी होता है।
ये देखिए अब इसमें पानी डालूँगी।
अच्छा अब इसमें पानी डलाएगा ना।
ये वाला थोड़ा सा।
अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है। ये देखिए, अब ये पानी इसमें डला गया है। ये तो मतलब नॉर्मल पानी डालने से तो ये ज़्यादा अच्छा है फिर, क्या?
हम्म ये इसमें तो लौकी का सारा विटामिन होगा।
हम्म अभी ये देखिए, यहाँ आटा को सान के रख दिया गया है और इस तरफ़ में धनिया का चटनी तो भाई पहले से ही तैयार है। तो बस अब पराठा बनने का देर है, पराठा जैसे ही बनेगा वैसे ही मैं खाऊँगा। क्योंकि क्या है कि आज शाम में मैं सिर्फ़ चाय पिया हूँ, नाश्ता वास्ता मैंने नहीं किया। अच्छा नाश्ते से याद आया, आपने हमारा पिछला ब्लॉग अगर देखा होगा तो हम लोग गए थे कल्पना सोरेन जी के कार्यक्रम में, यही था घाटशिला में ही मुँह भंडार में, तो वहां हम लोग गए थे, वहां नाश्ता मिला। अच्छा वैसे वो कार्यक्रम जिन्होंने भी नहीं देखा है वो यहाँ पे टच करके देख सकते हैं। अभी बहुत ज्यादा देर हो चुका है, मैं आपको एक बार टाइम दिखा देता हूं। ये देखिए नौ पांच होने जा रहा है। अब तो यार नौ पांच हो गया, ये तो बहुत लेट हो गया।
वो हम थोड़ा बैठ
मैं आपको बताता हूँ सच में, हम लोग एक्चुअली ना अपना नेक्स्ट शूट का प्लानिंग कर रहे थे, सोच रहे थे कि अब कौन सा नेक्स्ट स्पॉट जाया जाए, कैसा क्या अब आगे का स्ट्रेटेजी रहेगा, ये सब चीज़ हम लोग डिस्कस कर रहे थे और इसी डिस्कशन में इतना ज़्यादा वक्त बीत गया। ये चीज़ है, वाह मोजी माजू, ये अरे बाप रे, बहुत है यार, बहुत है।
मोजरेला माजू माजू। इतना दे रहे हैं।
माने इसमें स्टफिंग के तौर पे तुम चीज भर रही हो।
हाँ।
<laughs> वाह यार।
आप ही तो बोले।
अच्छा इसका कलर मैं देख रहा हूँ व्हाइट नहीं है, ये थोड़ा ग्रीनिश टाइप का है, ये उसी पानी के वजह से ना।
हाँ तो। हम्म।
अरे
आप ही तो बोले कि आपको louki paratha खाना नहीं है, इसीलिए ना मुझे चीज़ डालना पड़ा।
एक्चुअली बात यह है ना कि लौकी का नाम सुनते ही मुझे लगा कि लौकी का पराठा, मतलब भाई लौकी का जो स्वाद है वो तो ऐसा ही लगेगा ना। हालांकि जब मैं लौकी का कोफ्ता खाया था तब लेकिन लौकी जैसा बिल्कुल नहीं लग रहा था। और फिर जब इन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है चीज louki paratha बनेगा, तब तो मैं मना कर ही नहीं पाया, मैंने बोला एकदम खाऊंगा ही खाऊंगा। ये देखिए, ये पहला वाला चीज louki paratha जा चुका है तवे पे और ये दूसरा वाला अभी बन रहा है। अरे ये कितना नंबर वाला पराठा गया भाई,
बस अब दो ही ठो बाकी है।
क्या बात कर रही हो। अरे ये देखिए cheese paratha यहाँ पे तैयार हो गया है, क्या बात है।
एक
सिर्फ cheese paratha नहीं है, चीज louki paratha. यार वैसे मैंने एक चीज सुना है कि चीज louki paratha ये सब गर्मा गर्म खाने में ज्यादा मजा आता है, ठंडा खाने में बिल्कुल मजा नहीं आएगा।
हाँ अभी लेके आ रही हूँ, चलिए।
ठीक है तो फिर मैं बैठ जाता हूं अपने स्थान पे, हाँ तुम लेके आओ।
हम्म हम्म बस आ रही हूँ।
या ये देखिए अब मैं बैठ चुका हूं यहाँ पे और पराठा आ गया है। क्या स्मेल दे रहा है यार, मतलब पेट खराब के बाद से आज इतने दिन के बाद मैं पराठा मारूंगा।
सही
लेकिन नहीं, सही में खाना भी अब चाहिए मुझे, क्योंकि क्या है ना कि तब पेट को आदत भी रहेगा और ठीक भी रहेगा।
हम्म।
वरना अभी से अगर उबला उबला पड़ेगा इस उम्र से तो, तो भाई सिक्सटी तक जब जाऊंगा तब क्या पानी पी के रहूंगा क्या?
<laughs>
भाई डायरेक्टली नहीं यार, पेपर ऊपर कुछ बिछाओ भाई।
रुकिए एक मिनट पानी को।
हालांकि ये जब तक पेपर बिछाएंगे ना तब तक मैं एक बाइट ले ही लेता हूँ, मुझसे रहा नहीं जा रहा एकदम, क्योंकि इतने टाइम के बाद मैं पराठा खा रहा हूँ। अच्छा ले आई हो, चलो रख दो रख दो।
हम्म हम्म।
अपना भी रखो ना, ऊपर ही खाएंगे या नीचे खाएं?
जहाँ मन नीचे खाने से शायद ज़्यादा अच्छा होता है।
चल चल, हाँ वही बेड पे खाना ऐसे भी सही नहीं लगता।
कि पकड़िए इसको पकड़िए क्या कि ऊपर में अच्छा लगता है नीचे खाना।
वही वही वही। ये देखिए, ये जगह बिल्कुल परफेक्ट है। क्यों परफेक्ट है? क्योंकि नीचे बैठ के खाना सही रहता है। और मैं अपना पहला बाइट लेने के लिए अधीर हो रहा हूं भाई, देखता हूं। गर्मा गर्म है पूरा, अच्छा है, लेकिन मुझे लगता है ये टमाटर की चटनी के भी साथ मजा आता, जैसा मतलब इसका टेस्ट है।
अच्छा हम्म अगली बार टमाटर चटनी बना लेंगे।
हम्म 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 इस बार इसी के साथ खा लूंगा।
हम्म।
तो फिलहाल इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। मैं बहुत ही जल्द मिलूंगा आपसे एक अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप देखते रहिए vlog birds, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।